हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका UNIQUE MEDICINE की एक और नई वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में हम Ampilox CV के बारे में जानेंगे। ये एक पीडियाट्रिक ड्राई सिरप होता है, यानी बच्चों को दिया जाने वाला ड्राई सिरप होता है, जिसको आप तैयार करते हैं या फिर आपको नर्सिंग असिस्टेंट तैयार करके देते हैं। दोस्तों, इसके अंदर ड्राई पाउडर आता है। हमने इस मेडिसिन को तैयार कर लिया है और इसके अंदर स्टिल वाटर को मिलाकर इसको मिक्स करके इस तरह से तैयार किया जाता है। और इसके अंदर एक मेज़र कप आता है, ये ढक्कन आता है मापने वाला, जिससे माप के ये दवाई बच्चों को दी जाती है। यहाँ पर आप इसमें देख सकते हैं 2.5 एम एल, 5 एम एल और 10 एम एल। तो इसको जितना डॉक्टर बताते हैं उतनी दवाई बच्चों को दी जाती है। तो समझ लेते हैं इसके फ़ायदे क्या होते हैं। तो गाइज़, इस मेडिसिन के जो फ़ायदे हैं, जब भी बच्चों को बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है, कि बच्चों को मान लीजिए दांत का इन्फेक्शन हो गया, आँख कान का इन्फेक्शन हुआ है, नाक और गले का इन्फेक्शन हो जाता है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन हो जाता है, श्वास नली में इन्फेक्शन होने लगता है, फेफड़ों में इन्फेक्शन हो जाता है, या फिर हल्की फुल्की निमोनिया जैसी शिकायत होने लगती है। साथ ही यूटीआई यानी यूरिन का इन्फेक्शन हो जाता है, पेशाब से संबंधित इन्फेक्शन होने लगता है, जिसमें बच्चों को पेशाब जल के आता है, पेशाब में लाल पीला मवाद आने लगता है, पश आने लगता है। तो ऐसी समस्याओं को ये मेडिसिन ठीक करती है। दोस्तों, ये ड्राई सिरप की फॉर्म में मेडिसिन होती है, 3.3 ग्राम पर 30 एम एल के पैक में आती है और ये एक आर एक्स मेडिसिन है। एमोक्सिलिन और पोटेशियम क्लेवुलैनेट का कॉम्बिनेशन रहता है। इसको ओरल सस्पेंशन की फॉर्म में तैयार किया जाता है। गाइस, जाइडस कंपनी इसको बनाते हैं और एक रेड स्ट्रिप मेडिसिन है, तो हमेशा आपको डॉक्टर की पर्चे पर लेनी है, डॉक्टर को दिखा के ही लेनी है, कभी भी आपको खुद से बच्चों को नहीं देनी है। दोस्तों, इस सिरप को तैयार करने के बाद आपको ध्यान रखना है कि इसको छः से सात दिन के अंदर बच्चों को दे देना है। छः सात दिन से ज़्यादा रखी हुई मेडिसिन बच्चों को नहीं देनी है। और अगर हम इसका एम आर पी देखें तो छियासठ रुपये में आपको मिल जाती है। तो काफ़ी बजट में और काफ़ी अच्छी मेडिसिन होती है। एक बेस्ट एंटीबायोटिक मेडिसिन होती है जो कि बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करती है। दोस्तों, इसके साइड इफ़ेक्ट की बात कर लें तो बहुत ज़्यादा इसके साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं, बहुत कॉमन और कुछ साइड इफ़ेक्ट हैं जो देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि बच्चों का पेट ख़राब हो सकता है, बच्चे सिरप को लेने के बाद उल्टी कर सकते हैं, नोज़िया, वॉमिटिंग जैसी समस्या आ सकती है, या फिर बच्चे जो है इस सिरप को लेने के बाद कभी-कभी दूध भी नहीं पीते हैं, दूध को पलट देते हैं। तो ऐसी कुछ समस्याएँ हैं जो बच्चों को आ सकती हैं और अगर ऐसी समस्याएँ आती हैं, लगातार बनी रहती हैं, तो ऐसी कंडीशन में बच्चों को इस मेडिसिन को देना बंद करें, डॉक्टर को दिखाएँ, उनसे सलाह लें और उसके बाद ही मेडिकेशन करें। तो उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको पसंद आएगा और आपके घर में अगर नन्हे मुन्ने बच्चे हैं तो आप ध्यान रखें कि कभी भी बच्चों को खुद से कोई भी दवाई ना दें। तो इन्हीं विशेष के साथ आप और आपका परिवार सेफ रहे। आपसे फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में। जय हिंद।